ये पर्ची उठाओ, का पूछा ना आए हो पहले बता तो दो, निकाल लो तो निकाल लो, हमें क्या दिक्कत है। का पूछा ना आए हो?
गुरुदेव जी मैं कुछ नहीं जानो, आप ही सब जानो हूँ।
नहीं आप बताओ
मेरे बहुत संकट मेरे
का होगा, बताओ ना, क्या हो गया बालक को, का क्या हो गया बताओ ना।
फिर बालक खत्म हुआ ये, फिर बहुत इस बार जाना रात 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 बीमार रहा सब
बालक खत्म हो गया कैसे? हाँ, का ना हो तो बाबू?
गोलू गोलू जी
है गोलू कैसे खत्म हुआ तो?
बीमार होगा तो फिर अब पीछे बाकी बहू, मेरा रमेश नाम है, रमेश सिंह यादव।
तुम नाव का है, पढ़ो क्या लिखो जो।
मैं वो नहीं आ गुरुदेव साहब।
गोलू की मृत्यु हो चुकी है, प्रेत बाधा का कारण है, बात करते करते मरा है, सीने में दर्द हुआ, साइलेंट अटैक आया है, प्रेत बाधा है, लाभ का आशीर्वाद है।
फिर बहू खत्म हो गई है। अब मतलब लड़का जेल में है
चक्कर है घर में। कौन?
राजकुमार।
अच्छा, और गोलू
गोलू तो चार पाँच साल पहले खत्म हुआ, छः साल हो गए ये बहुआ वहीं रही है, छत पे गिर के भई है।
मालूम है मैं घर में प्रेत बाधा दादा, जाओ केस पक्ष में होगा, ठीक है, लेकिन इसमें बहू का जिक्र नहीं आया है। तत्काल प्रभाव से ये मंत्र करने से सफलता मिलेगी। ये मंत्र कर लेना एक सौ आठ बार सुबह शाम,
गुरुदेव जी बहू के बदले हम पूरा घर परेशान है।
और हमारी गारंटी सफलता मिल जाए, ठीक है। हनुमान जी कृपा करेंगे, ये मंत्र करने से लाभ होगा।
बहू बहू हमारी बड़ी घटना से मरी है बाकी।
अब हम बात करें इसके पहले तो पर्चा देखो और जो मंत्र लिखो वह दिखाते हैं। हनुमान जी कृपा से अब कोई भी घटना नहीं होगी। चौदह जून के बाद आपके घर में हानि नहीं होगी। और दो हज़ार लंबा योग है, लेकिन ये बच्चा घर में प्रेत बन के स्थान ग्रहण करेगा, भूत योनि में है। वह उसकी गति पाठ पूजा आदि करा करके तीर्थों का भ्रमण करें और उसकी आत्मा का आह्वान करें, उसको आत्म शक्ति प्राप्त होगी। आत्म तत्व प्राप्त के साथ साथ परमात्मा की कृपा होगी तो भूत योनि में रह करके भी आपको जब तक रहेगा तब तक परिजनों को मार्गदर्शन करता रहेगा, एक पितृ के रूप में स्थापित होगा, आशीर्वाद है। ये मंत्र नहीं बता सकते, मंत्र का वैसे तो मंत्र विधान विधि सबको करना चाहिए। आप अपने निवास स्थल पर अनुष्ठान करना है और ध्यान रखिएगा थोड़ा सा मंत्रों में परिवर्तन है, एक दूसरे का कोई नकल नहीं करेगा, ध्यान रखिएगा।